नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम एक टोपी बनाने वाले हैं कॉटन के fabric में। तो आप वीडियो देखिए, आप किसी भी साइज़ की टोपी बना सकते हैं इस वीडियो को देख के। थोड़ी ये डिजाइनर टोपी रहेगी हमारी। तो जो मेरा मेजरमेंट था वो मैंने यहाँ पर लिया है। तो ये देखिए, मैंने पंद्रह बाई पंद्रह का ये fabric लिया है। पंद्रह इंच चौड़ाई है, पंद्रह इंच हमारी लंबाई है। तो आप जो fabric लें, जित जो किसी भी का भी आप यहाँ पर जो भी माप है आप ले सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से ये इस कान से लेके दूसरे कान तक जो लंबाई है मैं जिस बच्चे के लिए बना रही हूँ उसकी है यहाँ पर चौदह इंच। तो मैंने यहाँ पर एक इंच बढ़ाकर लिया है कपड़ा। और ये ये जो पट्टी है वो हमें रखनी है टोटल जितनी हमारी बच्चे के एक कान से लेके दूसरे कान तक की लंबाई है वो है। मैं इसमें थोड़ा सा और जॉइंट करूँगी, ये थोड़ी छोटी है तो हमें पूरी जैसे चौदह इंच की है तो हमें चौदह इंच रखना है। तो ये देखिए इस तरीके से ये नीचे लाइनिंग है हमारी, वो भी मैंने कट कर ली है। और इस तरीके से इसको फोर फोल्ड कर लेंगे और एक साइड से माप लेंगे कि जितना भी आपका निकलता है आप उस हिसाब से देखिए। मैं साढ़े सात सात इंच पर यहाँ पर निशान लगा रही हूँ। साढ़े तीन चार साल तक के बच्चे के लिए ये टोपी अच्छे से फिट आ जाएगी। तो आपका जो भी मेजरमेंट है आप छोटे से लेके पाँच छः साल तक के बच्चे के लिए ये टोपी बना सकते हैं। ये देखिए, और अब हम एक Pin लगाकर इसको कट कर लेंगे तो एक सर्कल हमारे पास आ जाएगा। ये देखिए बहुत आसान है, आप इसको अच्छे से जल्दी से बना सकते हैं। और इस टोपी को आप बाहर से fabric लाकर जो अच्छा प्रिंट हो उससे भी बना सकते हैं। बिल्कुल रेडीमेड जैसी टोपी लगेगी। तो चारों तरफ सर्कल में और लाइनिंग में हम इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, तो ये सर्कल को हमने इस तरीके से तैयार कर लिया है। अब हम इसको बीच में से फोल्ड करेंगे और किधर से भी ये देखिए जहाँ इसका कॉर्नर है वहाँ पर एक साइड से हम पहले तो ये देखिए जहाँ छोटा बड़ा हो तो वहाँ इस तरीके से बराबर कर लें। और एक साइड से मैं यहाँ पर छः इंच पर निशान लगा रही हूँ। अगर आपका छोटा बच्चा है एक डेढ़ साल का तो आप यहाँ पर साढ़े चार इंच पर निशान लगा सकते हैं। तो ये देखिए दोनों पर हमने कट लगा लिया है, सेंटर पे भी कट लगा लिया है। और जहाँ से हमारा कट है ये देखिए वहाँ से हमें प्लेटें इस तरीके से डालना है। ये देखिए बिल्कुल बराबर बराबर डालते जाएं आप। और ये प्लेटें आपको दूसरे कट तक लगानी है। और हमारा जो जितना ये जिसके जो मेजरमेंट रहेगा प्लेट्स के बीच का वो हमारा चौदह इंच रहना चाहिए मेरे मेजरमेंट के अकॉर्डिंग। अगर आपका बारह है मेजरमेंट तो आप बारह, ग्यारह है तो आपके ग्यारह। तो जो भी मेजरमेंट है बच्चे के एक कान से लेके दूसरे कान तक वही आपको यहाँ पर रखना है। इससे बिल्कुल जो फिटिंग में टोपी अच्छे से बनेगी आपकी, ट्राई ज़रूर करना चाहे।
ये देखिए, ये बचा हुआ Fabric था मेरा सलवार का, तो मैंने उसमें ये बनाई है। तो ये देखिए, आप भी कोई बचे हुए Fabric में बना सकते हैं या कोई पुराने कपड़े से भी बना सकते हैं। और ये देखिए चौदह इंच आया है मेरे यहाँ पर, ये देख लीजिए आप। आपका अगर कम ज़्यादा आता है तो आप प्लेटें निकाल के उसमें ऐड भी कर सकते हैं और प्लेटें खोल भी सकते हैं। तो इस तरीके से आप ये देखिए नीचे ये कॉर्नर निकल रहा है, इसको हम इस तरीके से कट कर लेंगे। देखिए नीचे से, तो ये यहाँ से हमारा इस तरीके से आ जाएगा। पीछे की गर्दन की साइड से जब टोपी बनती है वहाँ से हमारा नीचे का ये पार्ट रहेगा। तो ये देखिए मैंने ये पट्टी काट ली है चौदह इंच, और ये दूसरी जो मैन Fabric की है वो भी चौदह इंच। मैंने इसके ऊपर बुकरम चिपकाया है, आप चाहे तो पेस्टिंग पेपर भी चिपका सकते हैं या आप इसके अंदर कोई और कपड़ा भी फोल्ड कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप बुकरम ही, अगर आपके पास नहीं है तो आप कुछ भी इसके अंदर यूज़ ले सकते हैं, मोटे कपड़े को भी फोल्ड करके ले सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये हमारी सन बोनट जैसे बनाते हैं उस तरीके से आगे की इसकी सेफ रहेगी। इससे आँखों पर भी जो बच्चा होता है उसके धूप से भी हम बचाव के लिए भी इस टोपी को यूज़ कर सकते हैं और सर्दी में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोनों कामों के लिए इस टोपी को आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए एक्स्ट्रा Fabric को कट कर देंगे और चारों तरफ से इस तरीके से छोटे छोटे कट लगाकर, क्योंकि बुकरम है यहाँ थोड़ा पलटने में दिक्कत आएगी, तो ये देखिए इस तरीके से पलट लेंगे और किनारे से सिलाई लगा लेंगे। किनारे से सिलाई लगाने से अच्छे से ये बैठ जाएगी और आप इस पर प्रेस भी कर लें चाहे तो। ये देखिए हमने सिलाई यहाँ पर लगा ली है, ये देखिए। और अब इसमें नीचे भी सिलाई लगा लेते हैं ताकि दोनों Fabric एक जगह रहें, हमें अटैच करने में आसानी रहे। तो ये देखिए इस तरीके से ये पार्ट तैयार है। और ये लेस मैं यहाँ पर लगाऊंगी, ये छोटे छोटे पॉम पॉम वाली लेस है, तो बच्चे के यहाँ आगे ये इसका लुक और भी अच्छा आ जाएगा टोपी का इससे। और बिल्कुल जो ऊन का ऊन होती है वैसी ये लेस है, तो इसमें चुभने का कोई काम नहीं है, तो बच्चे के ये चुभेगी भी नहीं। पहली बात तो ये सिर से काफ़ी ऊंची रहेगी तो चुभने का कोई काम है नहीं, बट फिर भी कहीं भी टच होती है तो ये चुभने, ये नहीं चुभेगी। आप इसी तरीके का लेस का यूज़ करें, कॉटन की लेस है छोटे बच्चों के, ऐसी तारी वगैरह की लेस का यूज़ ना करें। ये देखिए इस तरीके से देखिए कितना सुंदर इसका लुक आया है। और अब हम इसको इसमें अटैच कर देंगे। अभी देखिए चौदह इंच हमने जहाँ से मेजर किया था, एक छोर से दूसरे छोर तक जहाँ हमने चौदह इंच का मेजरमेंट लिया था, ये देखिए तो एक साइड से दूसरी साइड तक हमें इसको बराबर इसी तरीके से सिल देना है। अगर आपके ये पार्ट में से नीचे वाला या ऊपर वाले में से नीचे वाला अगर बड़ा रहता है थोड़ा बहुत, तो आप उसको बीच में सिलते वक्त एक दो प्लेटें और डाल सकते हैं, या फिर अगर आपका ऊपर का बड़ा रहता है नीचे का छोटा रहता है तो आप एक दो प्लेटें खोल सकते हैं, तो बिल्कुल सही आपके आ जाएगा। तो ये देखिए पूरा हमने सिलाई यहाँ पर कर लिया है। एक्स्ट्रा Fabric को कट कर देंगे इस तरीके से।
और अब कट करने के बाद ये जो पार्ट है उसको आगे की साइड झुकाते हुए इसकी किनारे पर सिलाई लगा देंगे ताकि जो इसका एक साइड अच्छे से मुड़ा रहेगा और इसकी लुकिंग भी बहुत अच्छी से आ जाएगी। अब ये देखिए, जैसे हम वो रेडीमेड कैप लाते हैं मार्केट से धूप से बचाने के लिए, उस तरीके से हमारा इसका सेफ हो गया आगे से। और ये मैंने पट्टी ली है डेढ़ मीटर की, इसको नीचे की साइड हम बांधने के लिए डोरी बना देंगे। तो देखिए सेंटर से जॉइंट कर देंगे। मैंने खूब सारी टोपियों में बताया कि डोरी किस तरीके से जॉइंट करनी है। ज़्यादातर मैं हमेशा सेंटर से बताती हूँ ताकि दोनों साइड की डोरी इक्वल रहे, बराबर रहे। और डेढ़ इंच के लगभग आपको ये लेनी है क्योंकि मीडियम बन जाती है ये डोरी। और इस तरीके से देखिए फोल्ड कर लेंगे दोनों साइड से और पूरी डोरी पर ही सिलाई लगा देंगे यहाँ पर हम कुछ इस तरीके से। इस तरीके से देखिए टोपी हमारी यहाँ पर तैयार हो गई है। बिल्कुल आसान है इस टोपी को बनाना। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और ज़रूर आपको कुछ सीखने को इसमें मिला होगा। तो अगर आपको पसंद आया है, सीखने के लिए कुछ मिला है, तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक शेयर करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई डिज़ाइन के साथ। Thank you for watching.